अच्छी से अच्छी वीडियो भी बना ली, थंबनेल पे भी घंटों लगा लिए, टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन भी रिसर्च करके लिख लिया, लेकिन फिर भी व्यूज़ नहीं आ रहे। इसके पीछे सिर्फ तीन रीज़न है। अगर आपकी किसी भी तरह की कोई वीडियो है, किसी भी तरह का कोई टॉपिक है, किसी भी तरह का कोई भी चैनल है, चाहे आप Urdu story, Islamic stories, gaming के रिलेटेड वीडियोज़ बनाते हैं, ये तीन पॉइंट्स जब तक आपके क्लियर नहीं होंगे आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर व्यूज़ नहीं आने वाले। अगर आपकी वीडियोस का टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन बड़े अच्छे तरीके से आपने रिसर्च करके लगाया हुआ है, आपका जो थंबनेल है बड़ा ही आपने घंटों लगा के थंबनेल बनाया है, आपकी जो वीडियो है वो बहुत ही अच्छी है, लेकिन अगर आपकी ये तीन चार चीज़ें ठीक नहीं है ना, तो आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर व्यूज़ नहीं आने वाले। चैनल सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, ये बातें करके मैं आपका टाइम नहीं वेस्ट करने वाला। मैं बस आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है, आपको पता चल जाएगा। आपको जब इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो आप लोग खुद चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को भी लाइक कर देंगे। लेकिन बस मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ वीडियो को आखिर तक देखें, आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आप फिर ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करना। तो बगैर वक्त ज़ाया किए देखते हैं कि ये कौन से हैं तीन पॉइंट्स। सबसे पहला पॉइंट है रॉन्ग वीडियो ऑडियंस। अगर आपकी ऑडियंस जो है ना वो ही गलत है, वो आपके कंटेंट को देखना ही नहीं चाहती, तो चाहे आप जितनी मर्जी मेहनत कर लें आपकी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ नहीं आने वाले, क्योंकि जो आपकी ऑडियंस है, जो आपके सब्सक्राइबर हैं, वो कुछ और देखना चाह रहे हैं और आप उसे कुछ और दिखा रहे हैं। अब देखें जी, रॉन्ग ऑडियंस आपके चैनल पे आने के पीछे वजह क्या होती है? वजह आप खुद होते हैं। आप लोग क्या करते हैं जी, आप लोग जो है ना ऐसे टॉपिक पे वीडियो बना देते हैं जिस पे जो कि आपके टॉपिक से हट के होती है और ट्रेंडिंग में चल रही होती है। आर्जी तौर पे तो आपको बेनिफिट हो जाता है, आपका चैनल मोनेटाइज है, जब व्यूज़ आएंगे तो आपको उसके पैसे भी मिल जाएंगे, आपके सब्सक्राइबर भी आ जाएंगे, आपको देखने वाली ऑडियंस भी आ जाएगी। इसका खुमियाजा आपको तब भुगतना पड़ेगा जब आप उस टॉपिक से हट के कोई वीडियो बनाएंगे। अब मान लीजिए कि आपका यूट्यूब चैनल है टेक के रिलेटेड, आप टेक्नोलॉजी की वीडियोज़ बना रहे हैं या फिर इन्फॉर्मेशन लोगों को दे रहे हैं, कोई ट्यूटोरियल वीडियो बना रहे हैं, और साथ ही क्या होता है कि एक किसी की वीडियो वायरल हो जाती है, ट्रेंडिंग में वो वीडियोस चल रही हैं, किसी की कोई वीडियो लीक हो जाती है, आप क्या करते हैं जी, वो वीडियो उठाते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि किसी की कोई वीडियो लीक हो जाती है, कोई ट्रेंडिंग में टॉपिक चल रहा है आपकी कैटेगरी से हट के, आप क्या करते हैं जी, वही टॉपिक पकड़ते हैं, वही टॉपिक क्लियर करते हैं, वही टॉपिक बताते हैं अपनी वीडियो में और आपकी वीडियोस वायरल हो जाती है। अब इसका नुकसान आपको ये होता है कि जो ऑडियंस आपके चैनल पे आई है वो उस वीडियो को देखने के लिए आई है, ना कि वो आपकी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आई, ना कि वो आपकी टेक वीडियोस देखने के लिए आई है। तो आप लोग ये छोटी सी गलती करते हैं, ट्रेंडिंग टॉपिक को पकड़ के आर्जी तौर पर व्यूज़ ले लेते हैं, लेकिन इससे क्या है कि आपकी गलत ऑडियंस आ जाती है आपके चैनल पर, और गलत ऑडियंस के पास जब वीडियो जाती है ना आपकी, जब आप वीडियो अपलोड करते हैं, उन्होंने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है और वो उसके ऊपर क्लिक नहीं करते, तो सिंपल यूट्यूब क्या समझती है कि ये वीडियो बकवास वीडियो है, इसमें कोई इंटरेस्ट ही नहीं है ऑडियंस का। जब सब्सक्राइबर ही आपकी वीडियोस में इंटरेस्ट नहीं लेंगे तो कौन आपकी वीडियो को देखेगा? यूट्यूब आपकी वीडियो को आगे सजेस्ट ही नहीं करती, आगे इंप्रेशन ही नहीं भेजती, जिसकी वजह से आपकी वीडियो वहीं की वहीं रुक जाती है। चाहे आप जितने मर्जी अच्छे टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, वीडियो की एडिटिंग अच्छी कर लें, वॉइस ओवर अच्छा कर लें, तो एक गलती आपके चैनल को ले डूबेगी। नंबर टू, मान लेते हैं कि आप ये गलती नहीं करते, आप टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन भी अच्छे से लिखते हैं, अपने टॉपिक के रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हैं, ट्रेंड को नहीं पकड़ते, थंबनेल भी अच्छे से बनाते हैं और साथ ही साथ वीडियो की एडिटिंग भी अच्छे से करते हैं, और फिर भी आपके व्यूज़ नहीं आ रहे, तो आपने ऐसे में क्या करना है? ऐसे में आपने अपने जो कंपेटिटर्स हैं, जो आपकी तरह वीडियोस बना रहे हैं, उनके चैनल्स को चेक करना है, उनकी मोस्ट रिसेंट जो वीडियोस हैं, जो 10 दिन के अंदर उन्होंने वीडियोस अपलोड की हैं, उनको देखना है। उनमें से आपने देखना है कि किस वीडियो के ऊपर ज़्यादा व्यूज़ आए हैं और कौन सी वीडियो टॉपिक के रिलेटेड है और उस पर व्यूज़ आ रहे हैं, उस टॉपिक को आपने कवर करना है। अब ये आपको कैसे पता चलेगा? जब आप जाएंगे अपनी यूट्यूब स्टूडियो के अंदर, यूट्यूब स्टूडियो में आपने एनालिटिक्स में जाना है, एनालिटिक्स में जाके आपने ऑडियंस में जाना है। ऑडियंस में जब आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो नीचे आपको लिखा हुआ मिलेगा what your audience watches, कि आपकी ऑडियंस क्या वॉच कर रही है, क्या देख रही है। यहाँ पे आपको मुख्तलिफ यूट्यूबर की मुख्तलिफ वीडियोस नज़र आ रही होंगी। ये वो वीडियोस आपको शो हो रही होंगी जो कि आपके व्यूअर, आपके सब्सक्राइबर, आपकी ऑडियंस वीडियोस देख रही है। जब वो वीडियो आपकी ऑडियंस देख रही है तो इसका ये मतलब है कि उन्हें उन वीडियोस के अंदर इंटरेस्ट है, वो वो इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं। तो अगर आप उस तरह की वीडियो बनाएंगे, थंबनेल उस तरह से बना के अपलोड करेंगे और अपने टॉपिक के रिलेटेड रह के वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपकी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ भी आएंगे। आप लोग क्या करते हैं कि आप लोग ये नहीं देखते कि हमारी टॉपिक के रिलेटेड, हमारी कैटेगरी के रिलेटेड क्या चीज़ ट्रेंडिंग में चल रही है। हमें इस चीज़ के ट्रेंड का पता होता है कि दूसरी कैटेगरी में क्या चीज़ ट्रेंड पे चल रही है, हम उसको कवर करते हैं, लेकिन अपनी टॉपिक के रिलेटेड, अपनी कैटेगरी के रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो अपनी ऑडियंस को नहीं प्रोवाइड करते, जिसकी वजह से आपके व्यूज़ नहीं आ रहे। तो इसीलिए यूट्यूब ने आपकी हेल्प करने के लिए ना, आपको ये टॉपिक बताने के लिए कि आज किस पे वीडियो बनानी है, कल किस पे बनानी है, यूट्यूब ने खुद आपको बता दिया है कि यहाँ पे जाके ना चेक कर सकते हो कि आपकी ऑडियंस क्या देख रही है, उसी तरह की वीडियो बनाओ, वही टॉपिक क्लियर करो, जैसे उनके व्यूज आ रहे हैं वैसे आपके भी व्यूज आएंगे। नंबर थ्री, मान लेते हैं जी आपकी वीडियो का title, tag, description, video editing, audio editing सब कुछ बेहतर है, आप अपनी ऑडियंस को उसी तरह की वीडियो दिखा रहे हैं वो जो देखना चाहते हैं, लेकिन फिर भी जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपकी वीडियोज़ के ऊपर व्यूज़ नहीं आते और आपकी वीडियो वहीं की वहीं रुक जाती है। तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? इसके पीछे सिंपल सी एक वजह है कि आप लोग ये नहीं देखते कि आपकी ऑडियंस किस टाइम ऑनलाइन बैठी है। आप लोग बस जो है जब वीडियो तैयार हुई उस टाइम अपलोड कर दी, ये नहीं देखते कि आपकी ऑडियंस किस टाइम ऑनलाइन है, किस टाइम वो ऑफलाइन है, किस टाइम आपके सब्सक्राइबर बैठे यूट्यूब चला रहे हैं और किस टाइम यूट्यूब नहीं चला रहे। अब इसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि जब आप अपनी वीडियो को अपलोड करके पब्लिक कर देते हैं ना, और आप ये नहीं देखते कि आपकी ऑडियंस ऑनलाइन बैठी है या नहीं, अगर तो वो ऑनलाइन नहीं बैठी तो उसका ये आपको नुकसान होता है कि जैसे ही वीडियो जाती है आपकी वीडियो, आपकी वीडियोस की नोटिफिकेशन ही किसी के पास नहीं जाती, क्योंकि आपके जो सब्सक्राइबर हैं वो ही ऑनलाइन नहीं बैठे। सबसे पहले आपकी वीडियो किसके पास जाती है? अगर आपको यूट्यूब के एल्गोरिथम का थोड़ा सा भी पता हो ना, तो मैं आपको सिंपल बता दूं, सबसे पहले जब आप वीडियो पब्लिक करते हैं तो आपके सब्सक्राइबर्स के पास जाती है। जब आपके सब्सक्राइबर उस वीडियो के ऊपर प्रेस करके देखते हैं और फिर youtube आपकी वीडियो को आगे सजेस्ट करती है, आगे उसकी इंप्रेशंस भेजती है, आगे सर्च में भेजती है। लेकिन अगर आपके सब्सक्राइबर ही ऑफलाइन थे जब आपने वीडियो अपलोड की, तो उसमें उससे क्या है कि आपकी वीडियो पहले तीन चार घंटे उसके व्यूज़ आएंगे ही नहीं, क्योंकि आपके सब्सक्राइबर ही एक्टिव नहीं है। अब ऐसे में youtube के पास ये साइन जाता है कि ये वीडियो बेकार है, इसमें कोई इन्फॉर्मेशन, इसका टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन भी अच्छा नहीं, जिसकी वजह से ऑडियंस इसको प्रेस करके देख नहीं रही है। तो इससे ये साबित होता है कि वीडियो पब्लिक करने का टाइम बहुत मैटर करता है। अगर आप टाइम देख के पब्लिक करेंगे तो आपकी वीडियोज़ के ऊपर उसी टाइम व्यूज़ आएंगे और youtube आपकी वीडियो को आगे सजेस्ट करेगी, आगे इंप्रेशन भेजेगी। लेकिन अगर आप बगैर सोचे समझे वीडियो को पब्लिक करते हैं, बगैर कुछ देख के अपनी वीडियो को पब्लिक करते हैं, तो फिर आपकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ नहीं आएंगे, आपकी वीडियो वहीं की वहीं रुक जाएगी। अब हमने ये कैसे देखना है कि हमारे व्यूअर्स किस टाइम ऑनलाइन होते हैं, youtube पे किस टाइम अवेलेबल होते हैं, ताकि हम उस टाइम वीडियो अपलोड करें। अब देखें जी, आपने सिंपल youtube studio में जाना है। youtube studio में जाके आपने एनालिटिक्स में जाके ऑडियंस में जाना है। ऑडियंस में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको वहाँ पे एक ग्राफ देखने को मिलेगा जिसके ऊपर सिंपल लिखा होगा कि when your audience are on youtube, तो मतलब किस टाइम आपकी जो ऑडियंस है या व्यूअर्स हैं youtube पे होते हैं। साथ में आपको लेफ्ट साइड पे टाइम भी लिखा हुआ देखने को मिल जाएगा। अब आपने इससे कैसे पता करना है कि किस टाइम हमारी ऑडियंस जो है ना अवेलेबल होती है, तो जहाँ पे डार्क एरिया ना उसके ऊपर अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको वहाँ पे लिखा हुआ नजर आएगा कि इस टाइम आपकी जो ज़्यादातर ऑडियंस है ना वो ऑनलाइन होती है। और जो लाइट एरिया है ना उसके ऊपर अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि इस टाइम आपकी ऑडियंस होती ही नहीं है youtube पे। तो आपने देखना है जिस टाइम डार्क एरिया ना जहाँ पे वो टाइम नोट करना है और उस टाइम पे आपने youtube पर वीडियो को पब्लिक करना है। सो इससे आपके व्यूज़ आने के चांसेस बहुत हद तक बढ़ जाते हैं। अब ये वीडियो उन लोगों के लिए थी जिनका title tag, description, video editing, audio editing, ये सब चीज़ें बहुत बेहतर थी, लेकिन फिर भी उनके व्यूज़ नहीं आ रहे थे, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए थी। लेकिन अगर आप लोगों की टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन ही नहीं सही, वीडियो एडिटिंग ही नहीं सही, आपकी ऑडियो ही नहीं सही, उसमें शोर आ रहा है, आपको वीडियो एडिट ही नहीं करनी आती, तो फिर आपको इन चीज़ों को पहले इंप्रूव करना चाहिए। इन चीज़ों को इंप्रूव करें। इंप्रूव कैसे करना है उसमें मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। आप चैनल विजिट कर सकते हैं और साथ ही आप मुझे Instagram पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आप मुझे अपना चैनल चेक करवाना चाहते हैं या फिर आपका कोई और मसला है youtube से रिलेटेड, तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर डेफिनेटली रिस्पॉन्स करूँगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।